हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ एसआई पुलिस, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ सब इंस्पेक्टर जो है वो उसका Official Notification जो है वो जारी कर दिया गया है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को Official Notification दिखाने वाला हूं, जिसके अंदर में आपके जितने भी डाउट थे वो सारे क्लियर होने वाले हैं। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखेगा और यदि अभी तक bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं Official Notification. तो देखिए Official Notification के लिए यदि आप लोग खुद से देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको गूगल में आना है। गूगल में आने के बाद यहाँ पर आपको सीजी पुलिस टाइप करना है। सीजी पुलिस टाइप करते ही आपको देखिए ऑफिशियल वेबसाइट जो है खुलकर आ जाएगी। तो इसका जो रिक्रूटमेंट वाला सेक्शन है ना, इसके अंदर में आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन में क्लिक करेंगे तो देखिए आप यहाँ पर ऑफिशियल उसमें पहुंच जाएंगे। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है ना लेटेस्ट न्यूज वाले सेक्शन में, तो लेटेस्ट न्यूज वाले सेक्शन में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। एडवर्टाइजमेंट जो है वो आया हुआ है। तो ये एडवर्टाइजमेंट देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है advertisement for recruitment for Subedar sub inspector and platoon commander. तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है छत्तीसगढ़ पुलिस की और यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट में जो है नोटिफिकेशन, फुल नोटिफिकेशन जो है वो आपका आ गया है, ठीक है। तो आप एडवर्टाइजमेंट में क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर पहुंच जाओगे। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है advertisement for recruitment for sub inspector, Subedar and platoon commander. तो इस पर आप क्लिक करोगे तो एडवर्टाइजमेंट जो है वो आपका खुलकर आ जाएगा। तो ये जो है एडवर्टाइजमेंट जो है वो आ गया है। अब इसके अंदर में जो बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि जो दो, 2018 में जिन्होंने फॉर्म भरा था उनको क्या करना है, तो यहाँ पर मैं आपको फुल नोटिफिकेशन जो है वो आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो इसको आप लोग खुद से भी देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या दिया गया है, ठीक है। तो सारा कुछ जो है वो यहाँ पर जो है वो आपका डाउट जो है वो क्लियर होने वाला है, ठीक। तो यहाँ पर जो है फॉर्म कब से फिलअप होंगे, ठीक है, आवेदन की लास्ट तिथि, परीक्षा शुल्क क्या होगा और जिन्होंने 2018 में फॉर्म भरा था उनका क्या होगा, ठीक है। तो वो सारा कुछ जो है वो क्लियर करने वाले हैं। तो इस पीडीएफ को जो है वो अच्छे से देखने के लिए यहाँ पर खोल लेते हैं, ठीक। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये पीडीएफ अच्छे से जो है यहाँ पर आप लोगों को दिखाने के लिए पीडीएफ को अच्छा बड़ा कर दिया है ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो है विज्ञापन जो है वो पुलिस विभाग छत्तीसगढ़, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है, तो इसको अच्छे से आपको पढ़ना है। अगर आपको ये नहीं मिल रहा हो तो इसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप इसको देख सकते हैं। और टेलीग्राम ग्रुप में भी मैं ये वाला पीडीएफ जो है वो डाल दूंगा, तो वहां से भी आप लोग जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है पुलिस मुख्यालय छत्तीसगढ़ सेक्टर 19 नवा रायपुर, ठीक है। तो विज्ञापन जो है वो जारी कर दिया गया है 13/9/2021 के माध्यम से छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग में सूबेदार, उप निरीक्षक, संवर्ग तथा प्लाटून कमांडर के कुल 975 रिक्त पदों को भरने की अनुमति प्रदान कर दी गई है। उक्त पत्र के अनुक्रम में छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग में सूबेदार, उप निरीक्षक, संवर्ग तथा प्लाटून कमांडर के पदों की पूर्ति हेतु राज्य के स्थानीय निवासी उम्मीदवारों से छत्तीसगढ़ पुलिस वेबसाइट में, जो कि है W W dot C G police dot G O V dot in पर 1/10/2021 से जो है ऑनलाइन आवेदन जो है वह आमंत्रित किए जाएंगे या भरे जाएंगे, ठीक है। तो 1/10 मतलब कि अक्टूबर, 1 अक्टूबर से जो आपका फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोगों को थोड़ा अच्छे से दिखे। तो देखिए यहाँ पर जो जो लिखा हुआ है सारा चीज देख लेते हैं। तो आवेदन जो है ऑनलाइन भरने की प्रारंभिक तिथि है एक दस दो हजार इक्कीस। आप सुबह साढ़े दस बजे से लेकर इकतीस दस दो हजार इक्कीस, मतलब एक महीने का आपको पूरा टाइम दिया गया है। शाम को साढ़े पांच बजे तक ये फॉर्म को भर सकते हैं। परीक्षा की शुल्क देखिए यहाँ पर कितना दिया गया है तो वो भी देख लेते हैं। तो परीक्षा के शुल्क जो है वो अन्य पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग के लिए चार सौ रुपए है। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति जिनको हम एस सी एस टी कहते हैं उनके लिए जो है वो दो सौ रुपए है, ठीक है। तो जिन अभ्यर्थियों, अब यहाँ पर अच्छे से नोट, इसको नोट डाउन कर लीजिए, जितने लोगों के डाउट थे वो सारे यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। आपका किसी का पैसा डूबा नहीं है। बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर हमारा तो पैसा डूब गया, तो वो देखिए यहाँ पर पढ़िए, जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में विज्ञापन तेईस आठ दो हजार अठारह के तात्पर्य से ऑनलाइन आवेदन किया गया है उन्हें नवीन फॉर्मेट में पुनः ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो आपको ऑनलाइन तो जरूर आवेदन करना होगा एक तारीख से, परंतु उनसे दोबारा आवेदन शुल्क नहीं लिया जाएगा। ये आप यहाँ पर अच्छे से पढ़ लीजिए। आपको आवेदन तो जरूर करना है लेकिन आपके लिए कोई शुल्क जो है वो नहीं लिया जाएगा, ठीक है। तो आवेदन करना जरूरी है लेकिन शुल्क नहीं लिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो आपको फॉर्म फिल जरूर करना है, लेकिन दो हज़ार अठारह में जिन लोगों ने भी फॉर्म भरा था उनको फीस नहीं देना है, ठीक है। तो आप फॉर्म भर सकते हैं। देखिए पदों का जो है यहाँ पर वितरण जो है वो किया गया है, नौ सौ पचहत्तर पद है। तो सूबेदार के लिए अनारक्षित में चौबीस पद है, अनुसूचित जाति में सात, अनुसूचित जनजाति में उन्नीस, ठीक है। ये यहाँ पर सारा कुछ दिया गया है, तो आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा कि कितने पोस्ट किसके लिए जो है वो निकाले गए हैं, कहां कहां पर कितने पोस्ट हैं। देखिए आप अपने जो है कैटेगरी के अनुसार अपने पोस्ट जो है वो देख सकते हैं। और आपको अगर आप ग्रेजुएशन है तो आप तीन पोस्ट को भर सकते हैं, सूबेदार, उप निरीक्षक और उप निरीक्षक विशेष शाखा, ठीक है। बाकी सबके लिए फिर बाकी आ, मैंने अलग से वीडियो जो बनाया हुआ है उसके अंदर मैं आप लोगों को बताया हुआ है, ठीक है। तो ये जो है Official Notification है, इसको आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर दो तीन चीजें और ली गई है कि चयनित अभ्यर्थी को तीन वर्ष की परीक्षा विधि में आ, परीक्षा परिवीक्षा अवधि में प्रथम वर्ष वेतन मान के न्यूनतम सात सत्तर प्रतिशत दिया जाएगा, दूसरे वर्ष में अस्सी प्रतिशत और तीसरे वर्ष में नाइन्टी प्रतिशत जो है स्टाइपेंड दे होगा, ठीक है। बाकी सब कुछ यहाँ पर दिया है। और एक चीज और अच्छे से नोट डाउन कर ले कि आवेदक को छत्तीसगढ़ राज्य का स्थानीय निवासी होना आवश्यक है, मतलब कि निवास प्रमाण पत्र के बिना आप जो है फॉर्म नहीं भर सकते। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे मेरे, मेरे पास में बाहर के जो है राज्यों से, तो बाहर के राज्य वाले अच्छे से ध्यान रखें कि अगर आपके पास में छत्तीसगढ़ का स्थानीय निवास प्रमाण पत्र नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ये आप अच्छे से ध्यान रखिएगा, ठीक है। आरक्षण का जो है यहाँ पर दिया गया है तो आप इसको देख सकते हैं। आयु देखिए यहाँ पर आयु के लिए भी बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो देखिए सामान्य जाति के अभ्यर्थी के लिए दिनांक एक एक दो हजार इक्कीस को इक्कीस वर्ष से कम नहीं होना चाहिए, ये आप नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से यहाँ पर।
बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर 18 साल वाले के लिए भी तो फॉर्म जो है निकला हुआ है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। 21 वर्ष से कम नहीं होना चाहिए और 34 वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। देखिए यहाँ पर जो है आपका सभी का डाउट जो है वो बहुत ज्यादा था, वो क्लियर हो गया कि 21 से 28 है या 18 से 28 है, तो यहाँ पर जो है आपका जो है वो आप क्लियर हो गया। यहाँ पर जो है दिया गया है कि 21 वर्ष से कम एवं 34 वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए। बहुत ज्यादा आपको आयु में जो है वो छूट दे दी गई है सामान्य जाति के अभ्यर्थियों के लिए भी। 34 वर्ष तक जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों को आयु सीमा में अधिकतम 5 वर्ष की छूट और दी जाएगी 34 वर्ष के बाद में। इसके अतिरिक्त विधवा परित्यग अप्रेषिता निवारण नियम उन्नीस सौ चौरासी के अधीन अंतरजातीय विवाह प्रोत्साहन योजना के अंतर्गत पुरस्कृत दंपतियों के सवर्ण पति पत्नी, छत्तीसगढ़ शासन के कर्मचारी, भूतपूर्व सैनिक, शहीद राजीव पांडे पुरस्कार, गुंडाधुर पुरस्कार, महार राजा प्रवीण चंद्र भंजदेव सम्मान अभ्यर्थी तथा राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्राप्त अभ्यर्थी एवं स्वयंसेवी नगर नगर, नगर सैनिकों के संबंध में भी नियमानुसार उच्चतर आयु में सीमा में छूट जो है वो प्रदान की जाएगी। तो ये भी यहाँ पर आप देख लीजिएगा। सबसे आपका ज्यादा बेनिफिट हो गया कि आपको 34 वर्ष तक जब है आप इसको भर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे जो है इसके अंदर में आ गए हैं, तो वो आप अच्छे से उनके लिए जो खुशखबरी थी आप अच्छे से फॉर्म भर लीजिएगा और अच्छे से तैयारी जो है वो चालू कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जितने भी शैक्षणिक अर्हता के बारे में दिया गया वो भी यहाँ पर देख लीजिए। तो सूबेदार, उपनिरीक्षक, उपनिरीक्षक विशेष शाखा एवं प्लाटून कमांडर के पदों के लिए उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि अथवा उसके समकक्ष उपाधि प्राप्त होना जरूरी है। मतलब आप स्नातक हो, ग्रेजुएशन हो, तो आप ये वाले पद जो है वो भर सकते हैं। उसके बाद उपनिरीक्षक अंगुल चिन्ह एवं उपनिरीक्षक प्रशासनाधीन दस्तावेज पद हेतु शासन द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विद्यालय से गणित, भौतिक शास्त्र तथा रसायन शास्त्र के साथ में स्नातक उपाधि या उसके समकक्ष उत्तीर्ण होना जरूरी है। उसी प्रकार कंप्यूटर में देखिए क्या दिया गया है, तो कंप्यूटर वाले पद के लिए शासन द्वारा किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कंप्यूटर एप्लीकेशन, बीएससी, बीएससी कंप्यूटर में स्नातक उपाधि या उसके समकक्ष जो है उपाधि होना अनिवार्य है। उसी प्रकार रेडियो पद के लिए देखिए शासन द्वारा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल, टेलीकम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में 3 वर्ष का डिप्लोमा या पाठ्यक्रम प्राप्त होना अनिवार्य है, ठीक है। तो ये सब आप अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक। निर्धारित शैक्षणिक अर्हता आवेदन भरने की अंतिम तिथि को आवश्यक होनी चाहिए, मतलब कि आप जब भी इसको फॉर्म भर रहे हो तब तक आप इसको पूरा क्लियर होना चाहिए आपका जो ग्रेजुएशन है, ठीक है, या जो भी उपाधि है आपकी, ठीक। और देखिए यहाँ पर शारीरिक अर्हता भी, भी एक चीज को अच्छे से ध्यान रखिएगा, पुरुष के लिए जो है वो न्यूनतम जो ऊंचाई है वो 168 सेंटीमीटर है, इसमें कोई कम ज्यादा आपका नहीं चलेगा, ज्यादा होगा तो चलेगा, कम होगा तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा, ये याद रखिएगा। और महिलाओं के लिए जो है ऊंचाई जो है 153 सेंटीमीटर है, इसमें भी कम नहीं चलेगा, ज्यादा होगा तो चल जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार पुरुष उम्मीदवार में भी मैंने आपको बताया था कि इक्यासी सेंटीमीटर जो है वो आपका चेस्ट होना चाहिए और फुलाने पर छियासी सेंटीमीटर मतलब 5 सेंटीमीटर का जो है वो गैप होना चाहिए, अंतर होना चाहिए, ठीक है। फ्लैट फुट, नॉक नी, ये सब भी मैंने आपको बता दिया था। बिना चश्मे के इतना इतना बाई इतना होना चाहिए, ये भी आपको मालूम पड़ गया, ठीक है। तो ये Official Notification में इतना ही जो है वो अभी दिया गया है, ठीक है।
चयन की प्रक्रिया में देखिए यहाँ पर लिखा गया है, तो वो भी देख लीजिए कि जिसमें शारीरिक नापतौल, प्रारंभिक लिखित परीक्षा, मुख्य परीक्षा, शारीरिक दक्षता परीक्षा एवं साक्षात्कार जो है वो शामिल किया गया है। तो ये जो है चयन की प्रक्रिया है, ठीक है। और इसमें 10 बोनस अंक दिए जाएंगे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खेलकूद वालों के लिए, ठीक। ये सब सारा कुछ जो है वो यहाँ पर अच्छे से पढ़ लीजिएगा। एक तारीख से जो है फॉर्म जो है वो फिल करने हो जाएंगे, तो एक तारीख से आप इकतीस तारीख तक फॉर्म जो है वो भर सकते हैं। और जिन्हों जो 2018 वाले थे वो भी, उनको भी फॉर्म भरना ही है, लेकिन उनको फीस नहीं देना पड़ेगा, यहाँ पर साफ साफ लिख दिया गया है, ठीक है। तो जो हमारी क्लासेस भी हैं वो आज से लगभग लगभग स्टार्ट हो गई हैं, तो आप क्लासेस को भी अच्छे से देखते रहिएगा, ठीक है। उससे आपका बहुत सारा जो है वो अच्छे से जो है वो क्लियर हो जाएगा। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सिलेबस है, तो सिलेबस का भी एक अलग से वीडियो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा, तो उसके अंदर मैं सारा सिलेबस डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हिंदी। मैं आपको कब से बोले जा रहा हूं, हिंदी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हिंदी पे सबसे ज्यादा जो है वो फोकस करिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही था। यदि आपको कोई भी डाउट होगा यहाँ पर तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिएगा, तो आपको वो डाउट जो है वो क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद।